संभल के कोतवाली गुन्न और शेत्र के गाउद दफ्तरा में अपने घर सोनी की तयारी कर रहे भाचपा कार्य करता भुवनेश के घर में दो हत्यार बंद लोग दरवाजा खुलवा कर आई और भुवनेश को खीचते हुए बहार ले गए कुछ लोग बहार पहले से ही खड़े थे जिन्नोंने भुवनेश के सीने में गोली मार दी भुवनेश मौके पर ही गिर गया फायर की आवाज सुन घर वाले भी आ गए भुवनेश के सीने से निकल रहे खुन को देख परिवार वो महले में कोहराम मच गया आरोपी मौके से फरार हो गए भुवनेश के परिवार के गुलफाम सिंग यादोव भाचपा के उमीदवार रहे है हाला कि गुलफाम सिंग को जीत नसीब नहीं हुई है भुवनेश भी भाचपा समर्ति जीला पंचाथ सदस्यों के चुनाव लड़ चुका है इसलिए आरोपियों से भुवनेश की प्रति दूनता चल रही है और आरोपियों ने भुवनेश को रास्ते से हटाने के लिए गोली मार दी आके दो लोग एक नहीं हत पकर एक अंपा कड़ हित लएगा महां तलब दरवाजे तक और फिर आयके चार पांच लिपट पर गोली मार दीजिए गोली लगिया सीना पर दो फैर पर दो गोली लगी एक जहां रेक ऐसे करके लिए किस किसी ने मारी उमेश और द्रवेस और अपने घर में सोई भूए थे बैठे हुए थे नौब जे करीव रात की बात है उनका कहना है कि पांच शाइलोग आया फारिंग करते हुए उनको गूली भार दिये उसके बाद हम ततकाल जो है ठाने पर जाके ठाने को सुचित किया ठाने पहुचा वहां समें मेटिकल तरीप आप करें मुकर्मा बंजी कित करके आवश्क करवाई की जाए हुआ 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 हुआ